प्रद्धन मंत्री इन्रे निर्मोदी ने भारते किलोना मेला 2021 का किया शुबारम्ब खिलोना निर्माताउं से आत्म निर्भर भारत यात्रा का हिस्साब बनने का किया आहवान संत रवीदास जोयनती के आवसर पर राश्ट्रपती और प्रद्धारमंत्री ने देश वास्वियों को दी शुब कामना आए मुख्य मंत्री मनोहर लाल ने संत महापूरुश विचार सम्मान एवं प्रसार योचना की घोशना की पिछले वर्षों में परिक्षा पे चर्चा कारिक्रम के दोरान प्रद्धामंत्री से समवाद करने वाले प्रदेश के विद्यार्थियों ने साजह किये अपने अनुभव अन्य चात्रों से कारिक्रम के चौथे संसकर्ण में जुड़ने की अपील की और प्रदेश भर में कोविड-19 वेक्सिनेशन लगातार जारी अब तक लगबग 3 लाख लोगों का किया गया टीका कर नमस्कार मैं सुरेंद्र कुमार अब समाचार विस्तार से प्रदामंतरी ने भारते खिलोना मेला 2021 का आज वीडियो कॉंफरेंस के माध्यम से उधगाटन किया उन्होंने कहा कि बच्चों के मस्तिश्क के संपूर्ण विकास में खिलोने एहम भूमिका निभाते हैं और मनोव विज्ञानिक गतिविधी और ज्ञान की कुशलता भढ़ाने में मदद करते हैं प्रदामंतरी ने कहा कि खिलोने ना केवल बच्चों की तारकेक शक्ति को भढ़ाने का काम करते हैं बलकि इससे उनका चहुमोखी विकास भी होता है उन्होंने कहा कि बच्चों के समगर विकास में खिलोनों की एहम भूमिका होती है प्रदामंतरी ने कहा कि खिलोना, क्लस्टर और खिलोना निमाताओं से आत्म निर्भर यात्रा का हिस्सा बनने का भी उन्होंने अखवान किया हमें खेल और खिलोनों के ख्षेत्र में भी देश को आत्म निर्वर बनाना है वोकल फॉर लोकल होना है इसके लिए हमें आज की जरुतों को समझना होगा हमें दुनिया के बाजार को दुनिया की प्राथ्विक्ताओं को जानना होगा हमारे खिलोनों में बच्चों के लिए हमारे मुल्य, सांसकार और सिक्षाएं भी होनी चाहिए और उनकी गुनवत्ता भी आंतराश्ट्य मानकों के हिसाब से होनी चाहिए प्रधामंत्री नरि न्रवोदी ने खिलोना निर्माताओं से ऐसे खिलोने बनाने का आहवान किया जो परियावर्ण के अनुकूल हो और बच्चों में रचनात्मक्ता बढ़ाने का भी काम करें प्रधामंत्री ने कहा कि भारत के पास तकनीक संबंदी अवधारना है और दुनिया को एक अनोखा प्रिपेक्ष देने की शमता भी है कि सभी खिलोने इको फ्रेंडली और क्रेटिव है ये खिलोने देश के युवां मन को हमारे इतिहास और संस्कृते से भी जोड़ते हैं और सामाजिक मानसिक विकास में भी सहायक होते हैं खिलोनों के ख्षेत्र में भारत के पास ट्रेडिशन भी है और टेक्नोलोजी भी है भारत के पास कंसेब भी है और कॉंपिटन्स भी है हम दुनिया को इको फ्रेंडली टॉइज की और वापस लेकर जा सकते हैं हमारे सौप्पेर एंजीनियर्स, कंप्यूटर गेम्स के जरिये भारत की कहानियों को भारत की जो मूल भूत मुल्य है उन कथाओं को दुनिया तक पहुँचा सकते हैं संत रवीदास जी की जहनती है प्रिश्रम्रत रहने के मुल्यों पर बल दिया आईए हम उनकी शिक्षाओं का पालन करते हुए समता एकता और न्याय पर आधारित समाज और देश के निर्माण के लिए एक जुट होकर आगे बढ़े हैं प्रशामंतरी निरेदर मोदी ने भी संत रविदाश जोयनती पर अपने ट्वीट संदेश में देशवासियों को शुब गामना है देते हुए का कि संत रविदाश जी ने सद्यों पहले समानता, सदभावना और करुना पर जो संदेश दिये वे देशवासियों को युगो युगो तक प्रेडित करने वाले हैं उनकी जोयनती पर उन्हें मेरा साधर नमन प्रदेश भर में भी आज संत शीरोमणी गुरू रविदाश के 644-वे प्रकाशव उत्सव पर विभिन कायक्रमों का आयोज़न किया गया मुख्यमंतरी मनोहरलाल ने चंडिगड में आयोज़ित राज अस्तरिय समाहरों में हिस्सा लिया और वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से प्रदेश भासियों को गुरू रविदाश जयनती की शुब कामनाई थी मुख्यमंतरी ने कहा कि संत शिरोमणी गुरू रविदाश ने मानवता को आध्यात्मिक संदेश देने के साथ साथ कर्म करने के लिए भी प्रेरित किया मुख्यमंतरी ने प्रदेश वासियों को गुरु रविदाश के जीवन से प्रेणा लेकर आदर्श समाज की स्थापना में सहयूग करने का आहवान किया श्री गुरु रविदाश जी की आज हम मना रहे हैं अर्थात लगबग साड़े छेसो साल पहले ये ऐसा कारेकाल था जिस समय हमारे समाज के जो स्थिती थी बहुत भयावे स्थिती थी को अच्छी नहीं थी और उस समय बहुत से महापुरुश हुए समाज की स्थिती को देखते हुए उस समाज को ताकत और बनाने के लिए जागरेत करने के लिए समाज की बुराईयों को कमजोरियों को दूर करने के लिए उन्हों ने स्थिती हम अपनी अमरित वानी से भगती भाव से समाज को जागरेत करने के लिए उनका आगमन हुआ ऐसा मैं कह सकता हूँ उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने अनुसूर चित जाती के बीपेल परिवारों को ही नहीं बलकि सभी जातियों के बीपेल परिवारों को दिया जाएगा मुख्यमंतरी मिनोहरलाल ने कहा कि एक अप्रेल दो हजार एकिस से मुख्यमंतरी अंतियोदै परिवार उत्थान योजना एक को लागू किया जाएगा गुरू रविदाश की जैन्ती पर मुख्यमंतरी ने संत महापूरुष विचार संबान इवन प्रसार योजना की भी गोशना की योजना है उस योजना का नाम है डॉक्टर अमेट कर आवास नमी नहीं कर लिए योजना किसी का मकान तूट जाया या उसमें कोई छोटा मोटा हिस्सा उसका मुरमत कराना हो तो मुरमत के नाम की सरकारिक राशी देती है 50,000 रुपया अपलाई करते हैं लोग 50,000 रुपया लेकन ये है केवल अनुसूचित जाती बीपियल के लिए तो पहला का हम तो आज इस अवसर पर ये राशी सबकों मिलेगी जो बीपियल के लोग और तीसरा विश है ये कि कभी-कभी लोग हमको मिलते हैं वो कहते जी 50,000 रुपय में दिवारे तो बन गई वहने दो कमरे बनाने थे च्छत उसकी बनी ले पचाज आज मेंगाई के जमने में कम हैं तो मने क्या करां इसको बढ़ा दे हैं आप इसके लिए सहमत बढ़ा दे हैं तो ये 50,000 से 80,000 कर दी जाती है प्रधामंत्री नरेंद्र मोदी दवारा देश के युवा चात्रों के मन में परिक्षा को लेकर डर को दूर करने के उदेशे से आयुजित परिक्षा पे चर्चा काईक्रम का सकार अत्मक पर भाभा पड़ा है कैतल जिले के राज के सीनेर सेकेंडरी स्कूल पीढल में दस्वी कक्षा की चात्रा अंजली और राज के सीनेर सेकेंडरी कन्या विद्यालेक्ट चीका की बारवी कक्षा की चात्रा नीतू ने बताया कि उन्हें परधामंत्री नरेंद्र मोदी दवारा आयुजित में भाग लेने से उनके मनोबल में बढ़ोत्री हुई है और ये सीख मिली है कि हमें परिक्षा से घबराना नहीं चाहिए बलकि पूरी लगन से पढ़ाई करते हुए परिक्षा की तैयारी करनी चाहिए दर जाते हैं तो हमें परिक्षा से डरना नहीं चाहिए जो हमें पहले आता है वो करना चाहिए परिक्षा पर चर्चा योजना के तहट दिल्ली पर उनसे मिलने गई थी वहां मुझे जाकर बूती अच्छा लगा था मेरे पेरेंट्स को बहुत ही अच्छा लगा कि भी मेरी लड़की पूरे ब्लोक और डिस्टिक में चुने गई थी बच्चों से एक आना चाहती हूं कि वे परिक्षा में कभी भी नर्वस ना हो ध्यान से पढ़ो और ज्यादा देर तक मतलब ज्यादा भी कॉन्फिडेंस ना हो ध्यान से पढ़ना चाहिए और ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि वे वो मुझसे उपर आई या मैं उचसे नीचे हमें बस सीरफ खुद से एकॉन्फिडेंस होना चाहिए चात्राओं के परिजिनों ने कहा कि प्रदा मंतरी नरेंदर मोदी की सोच देश के युवाओं को आगे बढ़ाने की है और हमें गर्व है कि हमारी बेटियों ने परीक्षा पे चर्चा कारिक्रम में हिस्सा लिया बहुत खुसी हुई है कि हमारी बेटी ने इतने अच्छे वो करके प्रदान मंतरी जी से मिलने के वो किया है हम प्रदान मंतरी जी के बहुत अबारी हैं लड़कियों के लिए इतने अच्छी युजना चलाई हुई है हम आसा करते हैं कि प्रदान मंतरी जी और अच्छी य नाम देखा तो हमारा जो बच्चों के प्रती था उत्षा बहुत बढ़ा की हमारे बच्चों का नाम के थल में शिर्फ दो बच्चों का ही नाम आया है और हमने अंजली के नाम को पढ़कर बहुत ही गरों महसूस किया प्रदेश भर में लगभग 2,99,000 लोगों का कोवीड-19 टी का करण किया जा चुका है प्रदेश का रिकवरी रेट 98.47 प्रतिशत है जब कीमरित्यूदर 1.13 प्रतिशत है भिवानी जिले में कोवीड-19 वेक्सिनेशन के प्रथम चरण के तहट 78 प्रतिशत फ्रंट-लाइन वर को टी का लगाया जा चुका है दूसरे चरण की तहट लगभग 5,500 क्रमचारियों को टी का लगाया जाने का लक्षा रखा गया है जिले में सभी CHC पर कोवीड-19 टी का करण के दूसरे चरण की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है शुरू किया था ये वैक्सिनेशन का प्रोग्रम जो अब उनका सेकेंड डोस का टाइम शुरू हो चुका है तो सबको मेसेज़स जा चुके हैं और आज हमने 34 सेशन्स लगाए हैं रूरल अर्बन सब में लाकर तो इनमें हम जो हम लोगों ने कोवी शील्ड की वैक्सिन जो दी दाई थी है लाइन वर्कर्स को वही सेकेंड डोस दी जाएगी हम चरण में हमारे हल्थ केर वर्कर्स को जितने भी हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स और उनके स्टाफ को मिलाकर 2425 को वैक्सिनेट किया गया था आज उसी कड़ी में हमने सेकेंड डोस के आफ्टर 28 डेज शुरू होने के बाद हमने आज से फस्ट सेकेंड डोस के लिए शुरुआत कर दिया और 35 सेशन साइट्स बनाई गई हैं जिसमें चार हमारी अरवन में हैं बाकी पीएसी लेवल त उनने कहा कि टीका करना भियान में लोगों को हिस्सा लेना चाहिए तभी हम कोरोना जैसी महमारी को जड़ से मिटा पाएंगे कोविड-19 महमारी के खिलाफ देश एक जुठोकर लड़ रहा है आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एतियाती उपायों का संकल्प ले मास्क हमेशा सही धंग से पहने दो गज की दूरी बनाए रखे और हाथ बार बार धोई प्रधा मंतरी निरेंद्र मोदी कल सुभः 11 बजे आकाशवाणी पर मन की बात कायक्रम के जरीए लोगों के साथ अपने विचार साचा करेंगे यह कारिक्रम आकाशवाणी और दूर दर्शन के सभी नेटवर्क्स, आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और न्यूज ओन एयाई यर मोबाईल अब पर प्रसारण मंतरी कारियल है, सूचना एम प्रसारण मंतरा लेके यूट्यूब चैनल्स पर भी कारिक्रम का लाई प हमारे साथ फेस्बुक, ट्वीटर और यूट्यूब के माध्यम से बिजुड सकते हैं। हम से जुडने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। प्रदेश के बिजली उपभोगताओं के बिलों की शिकायतों के निवारन हेतु। उत्तर हर्याना बिजली वितर निगम द्वारा अपने बिल को जानो योजना शुरू की गई हैं। निगम के प्रबंद निदेशक शशांका आनदित द्वारा इसी सम्मन्द में निर्देश जारी किये गए हैं। कि यूएच बीवेन के अंतरगत आने वाले सभी जिलों के उपमंडल अधिकारी सब्ताह के प्रतेख वीरवार को खुले दरबारों का आयोजन करके बिलों से सम्मंदित समस्याओं का मोके पर ही निवारन करेंगे। भारती तल सेना में आगामी 14 मार्च से 5 एप्रिल तक जिला महंदरगड, डिवारी, भिवानी और चर्खी दादरी के उम्मिदवारों के लिए हिसार मिलिटरी स्टेशन में खुली भरती का आयोजन किया जाएगा। और अंत में इस बुल्टन के मुख्य समाचार एक बार फिर। बुख्य मंतरी मनोहरलाल ने संत महापूरुष विचार सम्मान एवं प्रसार योजना की गोशना की। पिछले वर्षों में परीक्षा पे चर्चा कारिक्रम के दोरान प्रधामंतरी से संवाद करने वाले प्रदेश के विद्यार्तियों ने साज़ा किये अपने अनुभाव। अन्य चात्रों से कार्क्रम के चोथे संस्कर में जुड़ने की अपील की। और प्रदेश भर में कोविड-19 वेक्सिनेशन लगातार जारी। अब तक लगभग 3 लाख लोगों का किया गया टीका कर। समाचार हमें आज इतना ही, नमस्कार। अन्य चात्रों से कार्वाव। झाल